हेलो दोस्तों, welcome to CAPF academy. तो जैसा कि आपको पता है कि CAPF Interview होने वाला है, हालांकि अभी पोस्टपोन्ड हो गया है क्योंकि उसके ऊपर केसेस लगे हुए हैं। तो जैसे ही केस की हियरिंग होती है तुरंत ही UPSC जो CAPF Interview के डेट्स हैं वो रिलीज़ कर देगी। अ, मान के चलिए एक्सपेक्टेड कि एक से दो महीने में आपको डेट्स मिल जाएंगे। तो सबसे जो बेसिक क्वेश्चंस रहता है इंटरव्यू को लेके कि किस तरह के क्वेश्चंस को तैयार किया जाए ताकि हम इंटरव्यू में मैक्सिमम मार्क्स हासिल कर सकें, तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो जो इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो आपने एक डीएफ फॉर्म आता है आपको भरने के लिए, आपने वो भरा होगा। तो जो डीएफ है ना, आप उसको बहुत अच्छे से तैयार कीजिए, क्योंकि डीएफ में आप जो भी चीज़ें भरेंगे वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ, पूछता है। आप मान के चलिए कि आपका इंटरव्यू हंड्रेड परसेंट अगर मान के चलते हैं तो उसमें से तीस परसेंट आपके डीएफ से होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है जितने भी करंट अफेयर्स हैं, और उसमें भी उसका स्पेशल फोकस रहता है इंटरनल सिक्योरिटी इश्यूज और उसको क्या-क्या चैलेंजेस हैं, कैसे दूर किया जा सकता है, ठीक है। तो करंट अपडेट रहिए कम से कम तीन से चार मंथ्स। मान लीजिए आपका इंटरव्यू जनवरी में है तो आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी में किसी भी डेट पड़ा है तो जनवरी अब तक का पूरा अपडेट आपके पास रहना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद देखिए, उसके बाद एक पूछता है आपके जो पास जॉब है उसके बारे में। अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और वो इंटरव्यू देने जा रहा है तो इससे ये सवाल हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा कि आपके पास जॉब की प्रोफाइल क्या है, ठीक है। तो इस केस में उस जो कैंडिडेट होगा उसके पास ये एक अच्छा मौका होता है कि वो जो अपने इंटरव्यू, जैसे इंटरव्यू आप मानते हैं पच्चीस मिनट के आसपास होता है, ठीक है, तो इस पच्चीस मिनट से वो मैक्सिमम इंटरव्यू अपना अपने पास जॉब प्रोफाइल पे खींच के ला सके, वो उसकी जो कैंडिडेट होता है ना उसकी काबिलियत पे निर्भर करता है, ठीक है। एक बार आपकी जो लास्ट जॉब प्रोफाइल शुरू हो गई उसके बाद आप उसमें बहुत सारी चीज़ें बोल सकते हैं, जिससे आप कम से कम दस से पंद्रह मिनट आराम से इंटरव्यू का निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा जो भी कैंडिडेट ऑलरेडी वर्किंग है और जा रहे हैं इंटरव्यू देने। उसके बाद जो एक क्वेश्चन आता है आपका जो ग्रेजुएशन सब्जेक्ट होता है आपका, ठीक है। सपोज़ किसी ने बायोटेक से कर रखा है, किसी ने कंप्यूटर साइंस से कर रखा है, ठीक है, किसी ने बीएससी हिस्ट्री में कर रखा है, बीए, ठीक है, किसी ने बीएससी कंप्यूटर में कर रखा है, तो उससे रिलेटेड जो बेसिक्स क्वेश्चंस हैं, ये बात ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा एडवांस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपके, क्योंकि उनको ही पता है कि आप दो तीन साल चार साल से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो उसके खाली बेसिक्स क्वेश्चंस वो पूछेगा, तो उसको तैयार करके जाइएगा। उसके बाद एक आता है आपका हॉबी। अगर आपका आपने कोई ऐसी हॉबी डाली है जो थोड़ी सी डिफरेंट है तो उसके बारे में हंड्रेड परसेंट ये सवाल आएगा घूम के, ठीक है ना, कि आप अपनी हॉबी के बारे में बताइए। उसके बाद जब हम प्रेफरेंस भरते हैं, ठीक है ना, तो मैक्सिमम कैंडिडेट सी I S F भरते हैं, तो उनसे यही पूछा जाता है कि भाई आपने सी I S F भरा है, आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस क्या है, क्या आप फोर्स में आने के बाद भी एक ऐसी फोर्स चाहते हैं जो कि बॉर्डर से रिलेटेड ना हो, जो भी इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड ना हो। मतलब एक तरह से आपके पास इसका जो आंसर होना चाहिए ना, बहुत अच्छा आंसर होना चाहिए कि आप सी एस एफ क्यों चाहते हैं, क्योंकि आप फोर्स नेशन को सर्व के साथ साथ आप अपनी फैमिली बैलेंस भी करके चलना चाहते हैं, दोनों को साथ लेके, ठीक है। तो इसका अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद CAPF के इंटरव्यू में ये भी पूछा जाता है बहुत लोगों से कि आपने आर्मी के लिए ट्राई किया है, क्योंकि देखिए मैक्सिमम जो कैंडिडेट होते हैं वो सी डी एस वगैरह देते हैं, ठीक है ना, जो साल में दो बार होता है। तो उसके लिए सी डी एस क्लियर करने के बाद आपका एस एस बी का इंटरव्यू होता है पाँच दिन का। तो ये सवाल ज़रूर आएगा आपके पास कि क्या आप आर्मी के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, क्या आपने आर्मी के लिए कौन-कौन से एग्जाम दिए हैं, एफ कैट दिया है, सी डी एस दिया है, ठीक है। उसके बाद इसी में वो ये भी पूछ सकता है कि आर्मी और CAPF और पैरामिलिट्री, इन तीनों में डिफरेंस बताइए। तो इसमें पढ़ के जाइएगा अच्छे से, ठीक है ना। और उसके बाद एक क्वेश्चन पूछता है वो किसी से कि सपोज़ आप CAPF में फेल हो जाते हैं, उसके बाद आपका क्या प्लानिंग है, ठीक है ना, अगर आप इस बार सक्सेस नहीं हो पाए तो, ठीक है। और एक देखिए, एक आपका जो केस स्टडी बेस्ड सवाल होता है, ठीक है ना, उसमें क्या करेगा कि वो एक केस दे देगा। जैसे सपोज बोलेगा कि देखिए आप एसी ज्वाइन करने के बाद, ट्रेनिंग के बाद आप तुरंत ही ज्वाइन किए अपनी बटालियन में, ठीक है, उसके बाद ही तुरंत आपको पता चला कि एक स्टेट में दंगे हो गए और आपकी कंपनी को वहाँ पे भेज दिया गया है, जिसके आप कंपनी कमांडर हैं, ठीक है, उस वहाँ पे भीड़ बड़ी उग्र रूप में है, तो आप उस केस में क्या करेंगे। तो इस तरह के बना के चाहिएगा। देखिए लॉ एंड ऑर्डर में आप चले गए, ठीक है, उस समय क्या करेंगे, इलेक्शन ड्यूटी में गए हैं उस समय क्या करेंगे। तो ये दो चीज़ जो केस स्टडी है वो पढ़ के जाइएगा। ये सवाल ज़रूर, मतलब मैक्सिमम टाइम देखा गया है कि इस टाइप के सवाल पूछे जाते हैं। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप अपने पूरे इंटरव्यू में एकदम ऑनेस्ट रहिए, ठीक है, और हम्बल रहिए। बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट, मतलब ओवर कॉन्फिडेंट दिखाने की कोशिश मत कीजिए कि आपको सब पता है, ठीक है, क्योंकि।